सभी विद्यार्थियों को नमस्ते। विद्यार्थियों, आपका Jahnavi Education Hub में स्वागत है। तो इस वीडियो के अंतर्गत हम NIOS class 10th और Rajasthan State Open Board class 10th के अंतर्गत जो इंग्लिश विषय है उसका चैप्टर नंबर 5 है, a Tiger Comes to town first. तो इस चैप्टर को हम पढ़ेंगे, इसकी हम हिंदी देखेंगे, इसका अर्थ क्या है। तो देखो, ये जो चैप्टर है एक कहानी है और ये कहानी जो है एक टाइगर के ऊपर है। तो टाइगर किस तरह से एक टाउन के अंदर आ जाता है, कस्बे में आ जाता है और आने के बाद में लोगों की क्या प्रतिक्रिया वहाँ पर रहती है वो इस चैप्टर में बताया गया है। तो टाइगर तो आपने सबने देखा होगा, टाइगर किस तरह का होता है, ठीक है। हालांकि टाइगर है वो जंगली जानवर है और साथ में ही वो मांसाहारी जानवर होता है जो कि जानवरों को, पशु पक्षियों को, इंसानों को भी खा जाता है, उनसे खतरा रहता है। लेकिन कुछ टाइगर ऐसे भी होते हैं जो सर्कस में पाले जाते हैं, उनको ट्रेंड किया जाता है, है ना, और वो अपने मास्टर के अकॉर्डिंग ही बिहेव करते हैं। तो पढ़ते हैं चैप्टर को, तो चलो। The jungle is a natural home for most wild animal. तो जो जंगल है, जंगल ज़्यादातर जंगली जानवरों का प्राकृतिक घर होता है, है ना। नेचुरल होम यानी प्राकृतिक घर होता है, वाइल्ड एनिमल यानी जंगली जानवरों का। Where else can you see them, इसके अलावा आप उन्हें कहाँ देख सकते हो। देखो जंगल में तो हम जानवरों को देखते ही हैं, इसके अलावा उन्हें और आप कहाँ देख सकते हैं। यस, हाँ, इन ए जू और समटाइम इन ए सर्कस। हाँ, हम उसको जू में देख सकते हैं, यानी कि जो चिड़ियाघर होते हैं वहाँ देख सकते हैं। इसके अलावा जो सर्कस होता है वहाँ पर भी हम उन्हें देख सकते हैं। Are you afraid to them when you are at a circus, है ना। जब आपने उनको सर्कस में देखा है तो क्या आप उनसे डरे हैं? किससे? टाइगर से। टाइगर जब हमें सर्कस में दिखाई देता है तो क्या आप सर्कस में होने वाले उस टाइगर से आपने डरे हैं या डरते हैं? नो, नहीं। You are not afraid because you know that they have been trained to listen to their master. नहीं, हम उससे नहीं डरते क्योंकि आप डरते नहीं हैं, क्योंकि आप जानते हैं कि उन्हें अपने मालिक की बात सुनने के लिए प्रशिक्षित किया गया है, यानी कि वो अपने मालिक की बात सुने, ये हम जानते हैं। You know that कि तुम ये जानते हो कि उनको ट्रेनिंग दी जाती है, किनको? टाइगर्स को, कि वो अपने मास्टर की बात सुने। A Tiger Comes to town is a story about a run away circus tiger. तो देखो ये जो स्टोरी है Tiger Comes to town, तो Tiger Comes to town ये जो स्टोरी है वो एक सर्कस से भागे हुए टाइगर्स की है जो सर्कस से निकलकर बाहर कस्बे में आ गया है, तो उससे संबंधित ये कहानी है। The story is told by the tiger, तो ये स्टोरी टाइगर द्वारा ही कही जा रही है, सुनाई जा रही है। वो is the central character of the story, जो कि इस कहानी का मुख्य पात्र है। Read the story of find out that happen. तो चलो अब इस कहानी को पढ़कर जाने की क्या होता है, कि कहानी में क्या हुआ होगा, ये हम पढ़कर कहानी को जानेंगे। तो पढ़ते हैं इस चैप्टर को कम्प्लीटली आगे। तो ये तो इसकी प्रस्तावना थी, एक तरह से भूमिका थी, जो है चैप्टर के बारे में बताया जाता है कि चैप्टर में क्या कहा गया है। तो अब इस चैप्टर को हम आगे पढ़ते हैं।
देखिए, तो इस चैप्टर की जो समरी है वो जाह्नवी स्टडी हब पे डाली जाएगी, तो आप वहाँ से सम, इसकी समरी देख लीजिएगा, ताकि समरी से ये होता है कि आसानी से चैप्टर समझ में आ जाता है, लेकिन चैप्टर को कंप्लीट पढ़ना भी जरूरी है। और समरी हमारे एग्जाम टाइम में हमारी मदद करती है उस चैप्टर का थोड़ा रिवीजन करने में। और चैप्टर जब पूरा पढ़ा हुआ होता है तो जब हम रिवीजन कर लेते हैं एक बार दो बार जब लास्ट टाइम है, तो वो हमारे चैप्टर जो है दिमाग में बैठता है, हाँ उस चैप्टर में ये चीज़ें बताई गई थी। ठीक है, इस तरह से चैप्टर की समरी भी बहुत ज़रूरी होती है। तो समरी जो है वो जाह्नवी स्टडी हब पर डाली हुई है, तो वहाँ जाकर आप समरी को देख सकते हैं, अलग से प्लेलिस्ट बनी हुई है। तो अब चैप्टर यहाँ से शुरू होता है, let us read the text, यानी अब इस टेक्स्ट को पढ़ेंगे, इस चैप्टर को हम यहाँ से पढ़ेंगे। देखिए, when I enter the market road people run for their lives at the sight of me. तो जैसे ही जब मैं मार्केट रोड में दाखिला हुआ, कौन कह रहा है? ये टाइगर कह रहा है, जो टाइगर खुद इस स्टोरी को सुना रहा है कि जब मैं मार्केट रोड में दाखिला हुआ तो लोग, तो जो लोग हैं वो मुझे देखते ही अपनी जान बचाने के लिए भागने लगे, है ना। तो साइट फॉर मी यानी मुझे देखते ही वो अपनी लाइफ लाइफ यानी अपनी ज़िंदगी बचाने के लिए भागने लगे। एज the past through, और जैसे ही मैं आगे बढ़ा, ठीक है, जब मैं वहाँ से गुजरा, तो एज I passed through यानी कि मैं जब वहाँ से गुजरा गुजरा shutter were pull down and people hide themselves in drain on trees and behind pillars. तो क्या हुआ कि जब वो वहाँ से गुजरता है टाइगर, टाइगर कह रहे हैं मैं वहाँ से गुजरा तो शटर गिरा दिए गए, यानी जो शटर है वो पुल डाउन कर दिए गए, गिरा दिए गए, और लोग नालियों, पेड़ों और खंभों के पीछे छिप गए। ड्रेन देखो वो नालियाँ होती है ना, जैसे कि सड़कों के ऊपर जो नाली बनी हुई होती है, सड़क के ऊपर जो चैम्बर बने हुए होते हैं उसको खोल के ढक्कन खुलता है, तो उसमें जाके लोग छिपने लग गए, कुछ पेड़ों पर चढ़ गए, कुछ जो है पिलर्स के पीछे छुपने लगे, जो बड़े बड़े खंबे थे उसके पीछे छुपने लगे। The population were melt out of sight, तो मेल्टिंग आउट ऑफ साइट जो पॉपुलेशन थी, यानी जहाँ जो वहाँ पे जो इतनी सी भीड़ थी लोग बागों की, वो मुझे देखते ही वो मेल्ट होने लगी, मेल्टिंग आउट ऑफ साइट यानी कि वो कम होने लगी। जिस तरह से हम आइसक्रीम लाते हैं तो पिघल जाती है, मेल्ट हो जाती है, तो यहाँ पर ये melt of out of melting out of sight का मतलब ये है कि लोगों की जो भीड़ है, इंसानों की जो भीड़ है वो कम होने लगी थी, यानी आबादी धीरे धीरे कम हो रही थी क्योंकि लोग इधर उधर भाग रहे थे, छुप रहे थे, सुना सुनापन आता, यानी सुनसान वो जगह होती जा रही थी। At the circus I had no chance to study human being, यानी सर्कस में मुझे इंसानों को जानने का मौका नहीं मिला। स्टडी ह्यूमन बीइंग यानी इंसानों का व्यवहार क्या होता है वो मुझे जानने का मौका नहीं मिला। अब इंसान जो सर्कस देखने जाएगा तो क्या सीट पर बैठा रहेगा। They had sat in their seats peaceful, यानी कि वो क्या करते जब इंसान सर्कस में मुझे इंसानों के बारे में जानने का मौका नहीं मिला, ये कौन बोलता है, ये ये कह रहा है टाइगर। वे अपनी सीट पर शांति से बैठे थे, यानी कि वो सीट पर बैठे रहते थे शांति से। While I cowered before captain is whip, और जो जो मैं हूँ तो तो शांति से बैठ लगे, जबकि मैं जो है कैप्टन की चाबुक के सामने दुबका हुआ था। यानी कि मैं तो कैप्टन की जो चाबुक होती है उसके सामने चाबुक से मैं डरा हुआ रहता था। कैप्टन जो भी हमारा जो मास्टर है जो भी आदेश देते थे उसी आदेश का पालन मुझे सर्कस में करना पड़ता था। तो लोग तो डरते नहीं थे, लोग तो शांति से सामने सीटों पर अपने बैठे रहते थे, मैं जो भी वो करतब मेरा दिखाता था वो वहाँ देखते रहते थे। I got a totally wrong idea of human beings at that angle. अगर मैं इस दृष्टिकोण से सोचूं, दैट एंगल है, इस दृष्टिकोण से, तो मेरा जो ह्यूमन बीइंग के प्रति, लोगों के प्रति जो मेरा नज़रिया था वो बिल्कुल ही अलग था। ठीक है, क्योंकि वहाँ तो लोग क्या करते थे, चुपचाप बैठे रहते थे, और यहाँ तो सब लोग मुझे देख के भाग रहे हैं। तो इस दृष्टिकोण से मुझे इंसानों के बारे में पूरी तरह से गलत धारणा थी, लोगों के बारे में मेरी जानकारी गलत थी। I had thought that they were strong and fearless. मैं तो सोचता था, I that थू यानी मैं सोचता था कि इंसान जो है वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग यानी कि बहुत ताकतवर थे और बहुत ही निडर होते हैं, लेकिन इनको देख के तो मुझे ऐसा नहीं लगता कि मैं तो सोचता था कि वे मजबूत और निडर होते हैं। But now I found them running from me like a herd of herd herd of deer. लेकिन लेकिन जो है अब मैंने पाया कि वे हिरणों के झुंड की तरह मुझसे भाग रहे हैं। देखो कैसे भाग रहे हैं, रनिंग फ्रॉम देम यानी कि वो देख रहे हैं। मैंने पाया यानी मैंने देखा कि देम रनिंग फ्रॉम मी यानी मुझे देखकर किस तरह से बात है, हेड ऑफ डियर यानी जो झुंड, हिरण का जो झुंड होता है जो टाइगर को देखकर भागने लगता है, उसी तरह से वो मुझे देखकर भाग रहे थे। Although I had no intention of attack them, यानी कि हालांकि मेरा कोई इंटेंशन नहीं था, मेरा कोई ऐसी सोच नहीं थी कि मैं उस पर क्या, मेरा कोई इरादा नहीं था, इंटेंशन यानी मेरा कोई इरादा नहीं था कि मैं उन पर अटैक करूँ, किन पर लोगों पर मैं अटैक करूँ। When I pause in in front of a tailor of tailor shop, यानी जब मैं एक टेलर की शॉप के दुकान के सामने रुका, यानी कि pause in a pause in front of a tailor shop, यानी कि मैं एक दर्जी की दुकान के सामने रुका। He abandoned his machine and shut himself in a cupboard wailing. तो उसने क्या किया, तो जो वो टेलर था, जैसे ही मैं टेलर की दुकान के सामने, दर्जी की दुकान के सामने रुका, तो उसने अपनी मशीन छोड़ दी और ख़ुद को एक अलमारी में बंद कर लिया। क्या किया उसने, खुद को एक अलमारी में, एक कबाड़ के अंदर क्या किया उसने, बंद कर लिया और उसने मशीन को अबैंडोनेड यानी कि उसने मशीन को छोड़ दिया। एल्स I am undone, और वो चिल्लाने लगा। क्या चिल्ला रहा है कि हाय मैं ख़त्म हो गया हूँ, ठीक है, I am undone यानी मैं ख़त्म हो गया हूँ। One one not some someone shoot that tiger, यानी कोई इस टाइगर को गोली मारेगा। इस तरह से वो चिल्ला रहा है डर के मारे। कौन? वो दर्जी, जिसने अपने आप को कबाड़ के अंदर बंद कर लिया है और वो फिर बंद करके चिल्ला रहा है कि हाय मुझे कोई बचाइए, ठीक है, कोई इस टाइगर को गोली मारेगा क्योंकि मैं मरा जा रहा हूँ।
A person a prisoner prisoner between two constable got his chance to escape when the constable fled. तो देखो अब क्या हुआ कि उसने क्या देखा आगे, जो टाइगर ने आगे देखा कि दो कांस्टेबल के बीच में कैदी जो है वो जा रहा था, तो उसको भागने का मौका मिल गया। यानी दो कांस्टेबल है, है ना, प्रिजनर, प्रिजनर का मतलब होता है कैदी होता है, तो कैदी को बिटवीन टू कांस्टेबल यानी दो कांस्टेबल के बीच में कैदी था जिसको लेके जा रहे होगे, गोट his chance, उसको चांस मिल गया, है ना, एस्केप when he constable fled, जैसे ही कांस्टेबल वहाँ से भागे, मुझसे डर के भागे, कांस्टेबल ने मुझे देखा तो उस कैदी को वहाँ से कांस्टेबल ने पुलिस की कस्टडी से भागने का मौका मिल गया। Abandoning him with his hand cuff, जो उन्होंने अपने हाथों में हथकड़ी पहनी हुई थी, तो वो जब कांस्टेबल उसे हथकड़ी के साथ ही छोड़कर भाग गए, तो हाथों में जो हथकड़ी, अ, उस कैदी ने पहनी हुई थी, तो कांस्टेबल ने उनकी हथकड़ी को हाथों में छोड़कर ही भाग गए। I tore, I tore a horse front, I tore a horse from his jukka and enjoy the sight of the passenger spilling out of it and running for their lives. तो फिर अब उसने क्या किया, देखो, I tore a horse from it इस जुक्का, देखो जुक्का क्या होती है, जो टांगा होता है ना, जब वो, अ, जो हॉर्स होते हैं, घोड़े, जो घोड़े गाड़ी होती है जिसको हम टांगा बोलते हैं, है ना, तो मैंने घोड़े को उसके जुक्का से अलग किया, तो टाइगर ने क्या किया, घोड़े को उसके जुक्का से अलग किया, ठीक है, और वो आनंद लेने लगा। क्या आनंद लेने लगा, उसके जो पैसेंजर है वो वहाँ से छोड़ के भाग रहे थे, अपना जान बचा के भाग रहे थे, तो ये जो वहाँ से भाग रहे थे अपनी जान बचा के, वहाँ के पैसेंजर वहाँ से बाहर निकले, जुक्का से बाहर निकले, उस टांगे से बाहर निकले और अपनी जान बचा के भाग रहे थे, तो उसको बड़ा ही आनंद आ रहा था कि इसको, अ, टाइगर को आनंद आ रहा था सब कुछ देखकर, तो उसको भागने का आनंद लिया। Sheer hopeless, sheer hopelessness seemed to have seized the town people. ठीक है, तो ऐसा लग रहा था कि शहर के लोगों पर निराशा की छाया छा गई है। They withdrew, they withdrew into their home and even there remained nervous. तो उन्होंने क्या देखा कि लोगों पर जो है निराशा की आशा छाई हुई है, वे अपने घरों में वापस चले गए और वहाँ वे घबराए हुए हैं, नर्वस हुए रखे हैं, घबराए हुए हैं अपने घरों में जाकर। All door and window everywhere were shut, bolt and bolted and sealed. तो जितने भी घर थे वहाँ पर वो सारे के सारे क्या थे, उनके जो घरों के अंदर शटर, शटर डाउन हो रखे थे, बंद थे, शट थे, बंद थे, उनमें कुंडियाँ लगी हुई थी और वो सील्ड थे। ठीक है, तो ये सील बंद थे, इस तरह से खिड़कियाँ है, खिड़कियाँ बंद थी, खिड़कियाँ बंद है, कुंडी लगी हुई थी और सील बंद थी। वहाँ के जितने भी घर है इस तरह से थे। क्यों? क्योंकि टाइगर वहाँ पर प्रवेश कर गया था, लोग टाइगर के डर के मारे अपने घरों को, अपनी खिड़कियों को, है ना, उनको सबको ही वो कुंडी लगा के सील करके बंद रखा था। Somewhere through that eye was some, है ना, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी क्रिएचर वो might pass through the wall and lie in wait on the roof or in the basement. तो देखो कुछ लोगों को तो ऐसा लग रहा था, कुछ लोग ऐसे सोच रहे थे कि मैं कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हूँ, मैं कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी क्रीचर हूँ, यानी मैं कोई असाधारण प्राणी हूँ, ठीक है, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी क्रीचर यानी मैं कोई असाधारण प्राणी हूँ जो कि जो कि दीवारों के अंदर से, है ना, जो उनके दीवार है, उनके तहखाने है, उसके अंदर घात लगा के बैठा हुआ है। कि लोग ये सोच रहे हैं कि मैं दीवार पार करके आ जाऊँगा, ठीक है, ये बाहर में घात लगा के बैठा हुआ हूँ उनके बेसमेंट में, इनमें तो इस तरह से लोग सोच रहे थे। Why should an ordinary simple tiger have any interest in them. तो एक मैं साधारण सा टाइगर हूँ, तो एक साधारण सा टाइगर क्यों दिलचस्पी रखेंगे ऐसे लोगों के अंदर, ठीक है, है ना। Either to destroy or the safeguard, तो मैं उनके ना तो उनकी सुरक्षा में मैं कोई दिलचस्पी रख रहा था, ना उनको कोई हानि मुझे पहुंचानी थी, ठीक है, इनको डिस्ट्रॉय नहीं करना था, उनको नष्ट करना, मैं उनकी रक्षा करने की मुझे कोई दिलचस्पी नहीं थी, तो मैं कोई उनको हानि नहीं पहुंचाना चाहता था। I rested for a moment at the door of a restaurant. तो जो है ना रेस्टोरेंट का जो डोर था, दरवाज़ा, मैं एक रेस्टोरेंट के दरवाजे पर कुछ पल के लिए आराम किया, है ना। The coffee drinkers and tiffins and eaters sat still at their table uttering low moans on seeing me. तो देखो, तो वहाँ पर कुछ लोग जब वो रेस्टोरेंट की दीवार ना, रेस्टोरेंट के डोर पर, दरवाजे पर जो शेर है, वो टाइगर है, वो क्या करने लगा, रेस्ट करने लगा। तो उसने क्या देखा कि जो कॉफ़ी पीने वाले थे, कॉफ़ी ड्रिंकर यानी कॉफ़ी पीने वाले, टिफ़िन खाने वाले, यानी कि टिफ़िन है ना, ईटर जो टिफ़िन खाने वाले थे, वो अपने अपनी मेज़ों पर चुपचाप बैठे हुए थे और मुझे देखकर धीमी आवाज़ में विलाप कर रहे थे, है ना। वो देखकर धीमी धीमी आवाज़ों में विलाप कर रहे थे। I wanted to assure them, don't fear, I am not out to trouble you, यानी कि मैं उनको कहना चाहता था कि तुम डरो मत, मैं उनको आश्वस्त करना चाहता था कि तुम डरो मत, डरो मत, मैं तुम्हें कोई परेशान नहीं करूँगा, मैं तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुँचाऊँगा। Eat your tiffin in peace, यानी शांति से अपना खाना खाइए। Don't time, don't mind me, मुझे मत देखिए, यानी मुझे आ, आ, मुझे जो है वो देखो मत या फिर मेरी परवाह मत करो, ठीक है। डोंट माइंड मी यानी मेरी परवाह मत करो। यो जो तुम है नियरेस्ट टू मी, यानी एक, एक व्यक्ति और था, कहा कि तुम मेरे सबसे करीब हो, यू नियरेस्ट टू मी मेरे करीब हो, सबसे करीब हो तुम। Hugging the cash, hugging the, hugging the cash box, जिसने अपने कैश बॉक्स को हग कर रखा था, हगिंग यानी कि अपने पकड़ रखा था, ठीक है, बॉक्स को गले लगा रखा था। तुम कायर हो, यू आर ए क्राउड यानी तुम कायर हो, अफेयर तुम डरपोक हो, afraid afraid even to breathe यानी तुम इतने डरे डरे हुए हो कि तुम्हें सांस लेने में भी तुम्हें डर लग रहा है। तो इस तरह से वो बोल रहे हैं कि तुम जो इतने डरते हो कि तुम सांस लेने में भी डरते हो।
गो ऑन, जाओ। काउंट द कैश, अपने कैश को गिनो, यानी कि उसके पास जो काउंटर में जो व्यक्ति बैठा हुआ था, जो कैश गिन रहा था, जो सबसे नज़दीक था उस शेर के, है ना, उस टाइगर के, तो टाइगर कह रहा है कि तुम मुझसे डरो मत, तुम मुझे माइंड मत करो और अपना कैश गिनने का काम करो, मैं तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाऊंगा। यू आर ए क्राउड, तुम बहुत डरे हुए हो, इतने डरे हुए हो कि तुम्हें सांस लेने में भी दिक्कत हो रही है, ठीक है। गो ऑन, तुम जाओ और काउंट द कैश, और अपने कैश को गिनो, यानी अपने पैसों को गिनना शुरू करो। जो तुम्हारा काम है पैसे गिनने का, तो अपने पैसों को गिन लो। If that what you want, अगर तुम चाहते हो, यदि तुम यही चाहते हो, I just want to watch that is all, कि तुम यही चाहते हो कि अगर मेरी पूंछ सड़क पर गिरती है, कि तुम यही चाहते हो, क्या चाहते हो तुम लोग कि काउंट द कैश, तो ये तो हो ही गया कि तुम ये जस्ट वांट टू वॉच, यानी just I want to watch, यानी जस्ट मैंने देखा डेट द आर की सभी वहाँ पर, if my tail, if my tail tails down to there the street, if I am blocking your their soul, तो मेरे जो, अ, कि तुम्हारा जो दरवाज़ा है अवरुद्ध हो गया है, तुम क्या चाहते हो कि तुम्हारा दरवाज़ा अवरुद्ध हो गया है। तो मैं क्या देखना चाहता था कि मैं जो टेल है, कि मैं तो सिर्फ ये देखना चाहता था, मैं देख भी रहा हूँ कि my, my tail, my tail trace down to the street, कि मेरी जो टेल है, मेरी जो पूंछ है वो डाउन टू स्ट्रीट यानी कि सड़क के ऊपर जो निशान बनाते हुए चल रही है। If I am blocking your they, है ना, थ्रेशोल्ड, यानी कि मैंने तुम्हारे दरवाजे को ब्लॉक कर रखा है, तुम्हारी दहलीज को, थ्रेशोल्ड यानी कि दहलीज को मैंने क्या कर रखा है, ब्लॉक कर रखा है। दहलीज को मैं जब बैठा हुआ तो पूरी दहलीज तुम्हारी रुकी हुई है, है ना, तो तुम्हारी दहलीज को मैं पूरा रोक रखा हूँ। तो इट इज़ बिकॉज, ये क्योंकि है I am, I am eleven feet tip to tail, यानी कि मैं लंबा हूँ, यानी कि टिप टू टेल तक, यानी मैं आगे से लेकर पीछे तक, यानी मैं टेल तक जो है मैं जो है इलेवन फीट लंबा हूँ, यानी मैं ग्यारह फीट लंबा हूँ। आई कैन नॉट हेल्प इट, इसमें मैं कुछ नहीं कर सकता। I am not out to kill, यानी मैं तुम्हें मारता, मारना नहीं चाहता, यानी मैं तुम्हें नहीं मारना आया हूँ, मैं तुम्हें मारने नहीं आया हूँ, आया हूँ। आई एम टू फुल, मैं पूरे रूप से पहले ही फुल हूँ, यानी कि आई एम टू फुल, यानी कि मैं पूरी तरह से फुल हूँ। फुल कैसे, यानी कि मैं खाना खाया हुआ हूँ तो मेरे तो पेट तो वैसे ही भरा हुआ है, ठीक है, तो मैं पहले से ही भरा हुआ हूँ, मेरा पेट पहले से भरा हुआ है। I found a green pasture full of food on my way, तो मैं जो है मुझे अपने रास्ते में भोजन से भरा हुआ एक हरा चारागार मिला, ठीक है, जहाँ पर मैंने खाना खा लिया था। I will not need any food for several day, तो मुझे कुछ दिनों तक खाने की आवश्यकता नहीं है कम, यानी कि मुझे कुछ दिनों तक खाने की आवश्यकता होगी ही नहीं, क्योंकि मैंने रास्ते में इतना खाना खा लिया था, तो अब मुझे कुछ दिनों तक खाने की आवश्यकता नहीं होगी। I will not attack until I feel hungry again, यानी मैं तब तक हमला नहीं करूंगा जब तक कि मेरे को वापस भूख ना लग जाए। Tiger attack only when they feel hungry, tiger तभी अटैक करता है जब उसको भोजन की आवश्यकता होती है, जब वो भूखा महसूस होता है, महसूस करता है, जब उसको भूख महसूस होती है तभी टाइगर जो है हमला करता है। अनलाइक ह्यूमन बींग्स वो किल वन अनदर विदाउट पर्पज।
मनुष्य के विपरीत जो बिना किसी उद्देश्य या भूख के एक दूसरे को मारते, जबकि मनुष्य तो क्या करते हैं, बिना किसी उद्देश्य के, विदाउट पर्पज और हंगर, बिना किसी उद्देश्य और भूख के वो एक दूसरे को मारते हैं, ठीक है। ऐसा मैं नहीं करता, मुझे जब भूख लगती है तो ही मैं जानवर को मारकर खाता हूँ, ठीक है, किसी इंसान को मारता हूँ, ऐसे मैं किसी पर हमला नहीं करता। To the great delight of children, बच्चे की खुशी, बच्चे बहुत खुश थे, है ना। School were being hurriedly hurriedly close, तो हेडली क्लोज यानी कि स्कूल जल्दी जल्दी बंद किए जा रहे थे, क्योंकि अब टाइगर टाउन में आ गया था तो इसको ना स्कूलों को जल्दी से बंद किया जा रहा था, तो बच्चे बहुत खुश थे क्योंकि स्कूल बंद हो रहे तो बच्चे क्या है, खुश हो रहे हैं। Children of all age of size were running, है ना, हेल्टर स्केल्टर, तो जो बच्चे हैं, जो हर साइज के बच्चे, हर उम्र के बच्चे इधर उधर भाग रहे थे, हेल्टर स्केल्टर इधर उधर दौड़ भाग दौड़ भाग रहे थे, ठीक है। Screaming joyously joyously no school no school, तो स्क्रीमिंग जोयली यानी वो बहुत खुश थे, बहुत खुशी से चिल्ला रहे थे, स्क्रीमिंग करना चिल्ला रहे थे कि स्कूल नहीं है, नहीं स्कूल नहीं है, अब स्कूल नहीं जाना पड़ेगा, टाइगर टाइगर शेर शेर टाइगर टाइगर चिल्ला रहे थे, स्कूल नहीं स्कूल नहीं वो चिल्ला रहे थे, यानी छुट्टी हो गई थी। They were shouting and laughing and and even enjoyed being scared, तो वो जो बच्चे थे तो सारे के सारे खुश हो रहे थे, डर रहे हैं ना, और साथ में हंस भी रहे थे और डरने का भी आनंद ले रहे थे, डर भी रहे थे, हंस रहे थे और एंजॉय रहे थे, डरने का भी आनंद उनको हो रहा था। I followed them through their school gate, तो मैंने जो है, मैंने क्या किया, उनके पीछे से उनके स्कूल के गेट को अंदर गया, तो मैं पीछे से उनके स्कूल के गेट के अंदर गया। While they run up and shut themselves in the school hall, तो उन्होंने क्या किया, अपने आप को है ना वहाँ पर बंद कर लिया, स्कूल का जो हॉल था उसके अंदर वो चले गए, है ना, और वो स्कूल के हॉल में उनको अपने आप को बंद कर लिया। कौन, बच्चे वहाँ से भागकर स्कूल के हॉल में बंद हो गए। I climb up the step of the school, तो मैं स्कूल की सीढ़ियों पर चढ़ गया। Saw an open door at the far end of a veranda, तो मैं एंड वाल्क इन, तो मैंने वहाँ पर एक uh, जो है बरामदे को दूर के छोर से खुला हुआ मैंने दरवाज़ा देखा, जो बरामदा है उसका मैंने दरवाज़ा खुला हुआ देखा और मैं उसके अंदर बरामदे के अंदर चला गया। It is happen to be the headmaster's room, तो मैंने वहाँ पर देखा कि यह तो हेडमास्टर का कमरा था। In I notice a very dignified man jumping on his table and heaving himself up into an attic, है ना। देखो अटिक यानी क्या होता है, एक है ना हमारी अटारी होती है, जैसे हमारे घरों के अंदर जो पहले जो है ना अटारी बनी हुई होती थी सामान रखने के लिए, वो होती है, ठीक है। तो मैंने क्या देखा कि मैंने उस कमरे में प्रवेश करके, उस हॉल में प्रवेश करके देखा, उसके अंदर गया मैं उस बरामदे में, तो वहाँ देखा कि एक हेडमास्टर का कमरा था और हेडमास्टर, मैंने नोटिस किया कि हेडमास्टर बड़ा ही जो है सिंसियर था, ठीक है, पीसफुल व्यक्ति था, सिंसियर व्यक्ति था।
और वो जो है वहाँ पर बैठा हुआ था। जैसे उसने मुझे देखा, मुझे देखकर उसने क्या किया कि हेडमास्टर क्या किया, मुझे देखते ही वो गरिमामय था। देखो डिग्निफाइड मतलब तो गरिमामय, सम्मानित व्यक्ति था। और मुझे देखते ही वो जंप के जंप कर गया, यानी किस पर, टेबल पर वो कूद गया, है ना, और चढ़ गया और खुद को अटारी में, है ना, बंद कर लिया, अटारी के ऊपर वो बैठ गया। I walk in I walk in and flung myself on the cool floor. तो मैंने क्या किया, जो मैं अंदर गया और ठंडे फर्श पर लेट गया, क्योंकि मुझे अंदर का वातावरण ठंडा लगा तो ठंडे फर्श पर लेट गया। Having a special liking for cool stone floor. तो जो जो वो पत्थर का जो फर्श था, वो ठंडे पत्थर का फर्श था, वो मुझे विशेष से लगा हुआ, मुझे वो अच्छा लगा, ठीक है। With my head under the large desk, तो जो वहाँ पर एक डेस्क थी उसके अंदर मेरा हेड चला गया, यानी है ना डेस्क के नीचे तो मेरा हेड था, मैं पूरा उस ठंडे ठंडे आंगन में लेट गया। I was is I was is no mood to bother about anything. तो अब मेरा और कोई मूड नहीं था क्योंकि मैं वहाँ पर लेटा तो मैं किसी चीज़ के बारे में चिंता करने कर नहीं रहा था, कुछ सोच नहीं रहा था, मुझे और किसी का मूड नहीं था क्योंकि मुझे वो ठंडा ठंडा फर्श बहुत अच्छा लग रहा था, तो मुझे और किसी चीज़ के बारे में सोचने का मेरा मूड ही नहीं था। All I wanted was a little moment of sleep. मैं थोड़ी देर के लिए है मैं सोना चाहता था। विल जब आई स्लेप्ट, जब मैं सो रहा था, I had been properly locked up the locked up and was being watched. तो लोगों ने जो है वहाँ पर जो लोग थे उन्होंने मुझे है ना क्या किया, उस कमरे में बंद कर गए, है ना, मुझे ठीक से अंदर बंद कर दिया गया और मुझ पर नज़र रखी जाने लगी। वाच वाच ने मुझ पर नज़र रखी रखी जाने लगी और मुझे उस कमरे में बंद कर दिया गया जहाँ पर मैं आराम कर रहा था। आफ्टर I wake up, जब मैं उठा, I hardly a teacher saying, मैंने ना जो वहाँ पर टीचर शिक्षक की आवाज़ सुनी, तो कुछ ना शिक्षकों को कहते हुए सुना, now that this beast is safely locked up, यानी कि ये जो खूंखार जानवर है, ब्रसली सॉरी ब्रुट, ब्रुट का मतलब होता है खूंखार, खूंखार जानवर को अब ये जानवर जो है सुरक्षित रूप से अंदर कमरे में बंद है, है ना। तो हमें अब यह क्या सोचना चाहिए, वी मस्ट डिसाइड, अब हमें कुछ फैसला करना चाहिए कि इस खूंखार जो जानवर है उसके बारे में क्या सोचा जाए। At this moment my master passed pushed his way through the crowd and scolded. उसी समय उस समय मेरे गुरु भीड़ को चीरते हुए आगे बढ़े और डांटते हुए कहा, ठीक है, है ना, स्क्रोल यानी क्रोड यानी भीड़ से आगे बढ़े और डांटते हुए, स्क्रोल यानी डांटते हुए कहा, मेरे जो गुरु है वहाँ पर आ गए, मेरे मास्टर वहाँ पर आ गए। उन्होंने कहा, never use the word beast और ब्रूट, यानी कभी भी जानवर के लिए जो है, है ना, जानवर के लिए जो ऐसे शब्दों का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, ऐसे घिनौने शब्दों का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। They are ugly word coined by man is his wrong arrogance. यानी देखो तो इस समय जब वो बाहर जानवरों के लिए उन्होंने घिनौने शब्द का प्रयोग किया, खूंखार है, तो जो मनुष्य ने अपने अहंकार में गड़े हुए इन शब्दों का प्रयोग करते हैं, तो ऐसे शब्दों का प्रयोग उन्हें नहीं करना चाहिए। द हम human being think all other creature are beasts, है ना। तो सभी ह्यूमन यानी जो भी मनुष्य वो ये सोचते हैं कि सारे जानवर क्या होते हैं, खूंखार होते हैं, है ना, बुरे होते हैं, बुरे बुरे शब्दों का उनका लिए प्रयोग करते हैं, लेकिन ऐसा नहीं होता, सभी प्राणी बुरे नहीं होते हैं। तो जानवरों के लिए ऐसे शब्दों का प्रयोग नहीं करना चाहिए कि वो क्या है, बुरे हैं, खूंखार है, ठीक है, ऐसे प्रयोग नहीं करना चाहिए। In this time to discuss इस प्रॉब्लम ऑफ वोकेबलरी, तो इस समय हमारी जो है ना वोकेबलरी ने शब्दावली की समस्या पर चर्चा करने का समय है, यानी क्या ये समय जो शब्दावली पर चर्चा करने का समय है, इस तरह से बात वहाँ पर हो रही थी, वो शेर उसको सुन, यानी टाइगर उसको सुन रहा था। वाई नॉट, क्यों नहीं। Report my master, reported my master at which the looked extremely upset and angry. तो, अ, मास्टर ने कहा, मेरे गुरु ने जवाब दिया कि जिस पर वह बहुत परेशान और गुस्से में दिखे कि किसी ने कहा था जो उनको उसके जानवर के लिए यानी कि, अ, टाइगर के लिए जो शब्द प्रयोग, प्रयोग किया था, घिनौना शब्द प्रयोग किया था, कौन सा शब्द है ना, बिस्ट और ब्रूड, यानी कि बहुत खूंखार और बहुत बुरे जानवर होते हैं, है ना, उनके लिए जो प्रयोग किया था तो उनके मास्टर को बहुत बुरा लगा कि ऐसे शब्दों का प्रयोग जानवर के लिए नहीं करना चाहिए। What a reckless man you are, who are you, तो तुम कौन हो। उन्होंने पूछा कि समवन, उन्होंने समवन सेड, उसने कहा कि what is reckless man are you, यानी ये जो ये अंदर जो आदमी आया है, ये जो इतना लापरवाह, रेकलेस, रेकलेस मतलब होता है लापरवाह, यानी ये लापरवाह आदमी कौन है, वो आर यू, यानी तुम कौन हो। You are asking a profound question, तो उन्होंने कहा कि ये जो सवाल है वो बहुत ही गहरा गहरा सवाल है। I have no idea who I am, यानी मैं आइडिया नहीं लगा सकता कि मैं कौन हूँ। All my life I have been trying to find the answer, यानी पूरी मेरा पूरा जो जीवन है इसी बात को, इसी सब प्रश्न को ढूँढने में लगा हुआ है, इसी सवाल का जवाब ढूँढने में लगा हुआ है कि मैं कौन हूँ। आर यू श्योर, क्या तुम श्योर हो। You you know who are you, यानी क्या तुम श्योर हो कि तुम कौन हो। तो इस तरह से ये बात हो रही है, ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।